नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको मेहंदी लगाना सिखाएंगे और साथ ही साथ कुछ जानकारी देंगे। वैसे कभी आपने सोचा है मेहंदी के रंग में और साजन के बीच का क्या रिश्ता है? नहीं सोचा ना? चलिए साथ में सोचते हैं और आपको अच्छे अच्छे मेहंदी के डिज़ाइन भी लगाना सिखाते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका Hausawifevlogs में। मैं हूं आपके साथ बंटी कुंडू। आज Hausawifevlogs में मुद्दा होने वाला है मेहंदी का। मेहंदी के रंग लाल रंग या काले होने से किसी के साजन के प्रेम का पता कैसे चलता है? मेहंदी के काले होने का पता पति के प्रेम से क्या कनेक्शन है? ये आप जानते हैं कि दुल्हन को भी ये कहा जाता है कि उसके हाथों में जितना भी काली मेहंदी लगेगी उसका पति उतना ही ज़्यादा प्यार करने वाला मिलेगा। हमारे यहाँ कुछ महिलाएं ऐसी हैं कि मेहंदी लगाने पर उन्हें ज़्यादा काम होने के कारण वे तुरंत मेहंदी को उतार लेती हैं, जिसके कारण उसके हाथों पे मेहंदी का कलर नहीं आता है और फीका फीका ऑरेंज ही रहता है। और जो कुछ महिलाएं हैं जो मेहंदी लगा के खूब पूरा टाइम देती हैं अपने हाथों को और मार्केट से तरह तरह के ऑयल ला के कलर लाने के लिए और घर पर भी घरेलू नींबू चीनी या कुछ ऑयल लगाती हैं, जिसके कारण उनके हाथों पे बहुत ही अच्छा कलर आता है। इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि जो महिलाएं तुरंत मेहंदी को उतार लेती हैं ज़्यादा काम होने के कारण उनके हस्बैंड उनसे प्यार नहीं करते। ये सब कहने की बातें हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मेहंदी को हम अपने शौक के लिए लगाते हैं, तीज त्योहारों पे अपने हाथों की रौनक बढ़ाने के लिए और अपने हाथों को सुंदर दिखाने के लिए। तो दोस्तों, ऐसी अफवाहों पे ध्यान न दीजिए। मेहंदी हमारे यहाँ पे तीज त्योहारों पे और शादियों में सब लगाते हैं, इसलिए ये सब कहने की बातें हैं।
तो दोस्तों देखिए मैंने कितने प्यारे प्यारे मेहंदी के डिज़ाइन लगा के दिखाए हैं आप सभी को। और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।